ये ये मेरा बेटा सोया है, देखिए ये जगह भी है, ये सोया नहीं है। ये नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल mamtasway में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी हमेशा की तरह ज़रूर लिखिए। तो चलिए आज हम इस वीडियो में मैं आपके साथ छह महत्वपूर्ण नियम जो हम जाने अनजाने में अपने घर में हमारे हाथों ही ये गलतियां हो जाती हैं जो कि हमें बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, ये हमारे घर के लिए बिल्कुल शुभ नहीं होता। तो वो कौन से छः महत्वपूर्ण नियम हैं तो मैं आपके साथ शेयर करूंगी, तो आप बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं कि वो छः महत्वपूर्ण नियम क्या हैं। तो उसी में का सबसे पहला नियम है कि देखिए जैसे यहाँ पे ना ये, ये मेरा बेटा सोया है, देखिए ये जगह भी है, ये सोया नहीं है, ये, ये इसको मैं सुला के ऐसे थोड़ा सा आपको नियम बता दे रही हूँ। तो मान लीजिए कि यहाँ पर कोई भी आपके घर का सदस्य सोया है, बड़ा भी सो सकता है, छोटा भी सो सकता है, किसी के लिए भी है। तो मान लीजिए या तो बच्चे हों या बड़े हों, किसी को आपको ना ऐसे बड़े बुजुर्गों ने ये बताया है, उन्हों, उनका बताया हुआ ये नियम है कि मान लीजिए कोई इस प्रकार से पूरा निर्भेद निश्चिंत सोया है, उसको बिल्कुल होश हवास सोने में आदमी को नहीं रहता कि वो कहाँ सोया और जगह है कि नहीं। बहुत सारे लोग हैं कि थोड़ा बहुत हल्के फुल्के मतलब सोए रहते हैं, थोड़ा बहुत जगे भी रहते हैं, उस प्रकार से नहीं, जो निश्चिंत सोया है या सुबह में आपको भूल कर या कभी भी जैसे आपको लगे कि वो आदमी एकदम निश्चिंत सोया है कई घंटों से, तो आपको दौड़ के जाके ना ऐसे मतलब हिला के और उनका नाम रख के बच्चों को या बड़ों को नहीं जगानी चाहिए। तो ऐसे नहीं कि डुग्गू डुग्गू बेटा उठो, इस प्रकार से आपको नहीं उठानी है। एक तो उठाना भी चाहिए तो पैर की तरफ से धीरे धीरे नाम बोलकर बेटा उठ जाओ, या जो सोया है जो सदस्य है उनका नाम रख के कि उठ जाइए चाहे उठ जाओ, लेकिन किसी को ऐसे हिला हिला के जल्दी जल्दी से भूल कर भी किसी भी सदस्य को आपको नहीं जगानी चाहिए। और कभी भी जगाइए तो पैर के पास से जगाइए, डायरेक्ट शरीर पर आपको आके नहीं, मतलब जो बोलते हैं ना झकझोरना, वो नहीं चाहिए। हिला के इतना ना कर दो कि वो आदमी डर जाए, अचानक से शौक लग जाए, उस प्रकार से आपको नहीं जगानी चाहिए। पैर के पास धीरे धीरे बड़ा हो, बड़े बुजुर्ग हो या बच्चे हो, धीरे धीरे से बच्चों को जगानी चाहिए, ठीक है। तो ये देखिए मेरा बेटा जैसे कि जागा है, ये सोया नहीं है, थोड़ा लास्ट में दिखा देती हूँ। उठ जाओ बाबू, डुग्गू उठ जाओ, इसका नाम है डुग्गू। उठ के गुड मॉर्निंग थोड़ा सा बोल रहा है। तो इस प्रकार से आज से आप लोग बच्चों को जगाइएगा। मैं थोड़ा इसको सुला देती हूँ, थोड़ा और बढ़िया से ये सो जाए। तो चलिए दूसरे नियम के तरफ चलते हैं। दूसरा नियम हमारा क्या है, और ये हमारा दूसरा नियम है कि जैसे देखिए ऐसे हम झाड़ू लगाते लगाते जाते हैं तो क्या होता है, कभी-कभी हमारा पैर ऐसे झाड़ू पे पड़ जाता है। झाड़ू पे पैर नहीं लगाने का, लेकिन मैं आपको समझाने के लिए बता रही हूँ कि कभी-कभी ना बहुत सारे लोग ना झाड़ू में ऐसे पैर को पोंछ देते हैं, ऐसे करके ना पोंछ देते हैं, या गलती से ऐसे लगा रहे हैं, लगा रहे हैं, लगा के जा रहे हैं और ऐसे हमारा पैर इस पर पड़ जाता है। तो इस पर अगर मान लीजिए गलती से ऐसे पैर पड़ गया तो आपको क्या करना है, झाड़ू को ऐसे छू के ना नमस्ते कर लेनी है, ऐसे नमस्कार कर लीजिएगा, क्योंकि झाड़ू जो है हमारे घर की लक्ष्मी होता है, तो झाड़ू को पैर कभी नहीं लगानी चाहिए, ठीक है। और झाड़ू को तीसरा नियम क्या है वो भी साथ में जान लीजिए, झाड़ू को कभी भी एक तो दक्षिण दिशा की तरफ ऐसे करके नहीं रखनी चाहिए। और अगली बात क्या है कि झाड़ू को कभी खड़ा ना रखें, ऐसे ना कांटा झाड़ू हो या वो फूल झाड़ू हो, ऐसे खड़ा ना रखें, जिससे कि हमारे सिर पे ना जैसे बोलते हैं कि दुश्मन खड़ा रहता है और ये हमारे घर में सुख समृद्धि के लिए बिल्कुल सही नहीं है। तो आपको झाड़ू को ना या तो लिटा कर रखें या आपको ना जैसे ना ये झाड़ू है तो मान लीजिए कि इसको ऐसे खड़ा करके आपको एकदम स्टैंड तो रखना नहीं चाहिए, जो कि आप लोग देख रहे हैं ना इस प्रकार से झाड़ू रखना हमारे घर के लिए बिल्कुल शुभ नहीं है। तो आपको या तो झाड़ू को ऐसे टेढ़ा करके रखनी चाहिए या झाड़ू को ना आप चाहें तो कहीं और भी अच्छा जगह आपके घर में है, स्थान है तो थोड़ा सा और भी टेढ़ा कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट झाड़ू कभी मत रखिएगा, जो कि हमारे लिए शुभ नहीं होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा तीसरा नियम। अगला नियम क्या है कि कभी-कभी ना जैसे हम बर्तन जाते हैं इसके आसपास से गुजरते हैं तो कभी-कभी पैर से लग जाता है, ऐसे करके ना बर्तन पैर से लग जाता है। तो आपको क्या करनी है, बर्तन को छू के भी ना नमस्कार कर लेनी चाहिए। बर्तन को भी पैर से नहीं लगाते हैं, बर्तन को लक्ष्मी माता का स्वरूप मान, मानते हैं, झाड़ू को भी लक्ष्मी माता का स्वरूप मानते हैं। तो कभी बर्तन और झाड़ू को आपको पैर नहीं लगानी चाहिए। अगर गलती से लग भी जाता है तो तुरंत आपको नमस्कार कर लेनी चाहिए बर्तन को या झाड़ू को, ठीक है। तो ये हो गया हमारा चौथा नियम। जैसे ना देखिए बच्चों का कपड़ा है तो बाथरूम वगैरह में ना हम इकट्ठा कर देते हैं बच्चों का कपड़ा ऐसे रखा रहता है। तो कई आदमी का आदत होता है ना कि जैसे कपड़े को ऐसे ऐसे धकेल के साइड कर देते हैं, पैर से ना धक्का मार देते हैं बच्चों के कपड़ा को, जो कि आपके बच्चे के लिए बिल्कुल शुभ नहीं होता। वो लड़की हो लड़का हो, ऐसा नहीं है कि लड़का के कपड़ा के लिए बता रही हूँ, ये बच्चे में मतलब कोई भी बच्चा हो, हमारा ही बच्चा है ना, वो लड़की लड़का से नहीं लेना देना है। बच्चों के कपड़ा को कभी पैर से ऐसे आपको नहीं सरकानी चाहिए। देखिए मैं आपको दिखाने के लिए पैर लगा रही हूँ, मैं बिल्कुल अपने बच्चों के कपड़े में पैर नहीं लगाती। कभी भी वंश या लड़की या किसी के भी आपको कपड़े में ना आपको पैर नहीं लगानी चाहिए। ये भी आपके बच्चे के लिए एक माँ को ये मतलब गलती भूल कर भी अपने बच्चे के लिए नहीं करनी चाहिए, जो कि बिल्कुल बच्चे के लिए शुभ नहीं होता। पैर भी बच्चों को मत लगाइए। अगर किसी भी बड़े और बच्चों को अगर पैर भी लग जाता है तो आपको तुरंत, ये तो सभी लोग जानते होंगे, लेकिन ये कई लोग ना बाथरूम में जैसे कपड़ा पड़ा रहता है ना, पैर से ऐसे सरका देते हैं, साइड कर देते हैं, जो कि पति के कपड़ा हो या बच्चों का कपड़ा हो, कभी भी हम महिलाओं को उसमें पैर नहीं लगानी चाहिए, ठीक है। तो ये भी आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो ये हो गया हमारा पांचवा नियम। और अगला जो हमारा नियम है वो क्या है कि मान लीजिए आपके घर में ना चार पांच गणेश जी की अगर प्रतिमा हो गई है, जैसे कई हो जाते हैं ना, तो आपको हटा देनी चाहिए। दो रखिए या तीन तो नहीं रखनी चाहिए, या चार पांच भी हो जाए तो आपको नहीं रखनी चाहिए, ठीक है। अगली बात क्या है कि अगर गणेश जी की प्रतिमा आप खरीदने जा रहे हैं ना, तो उसमें सूंड गणेश जी का अगर आपका बाएं तरफ सूंड घुमा रहता है तो वैसी प्रतिमा आपको ना अपने मंदिर में रखनी चाहिए ना लेनी चाहिए, ठीक है। आपको ऐसे जैसे गणेश जी की प्रतिमा ना दाहिने बगल उनका सूंड है, ऐसी प्रतिमा आपको अपने मंदिर में, अपने घर में रखनी चाहिए, ना कि ये बाएं बगल घुमा हुआ है, बाएं बगल वाला अगर आपके पास है, बाएं साइड में उनका सूंड है, तो ऐसी प्रतिमा आपको तुरंत हटा देनी चाहिए, ठीक है। यहीं तक का था हमारा वीडियो। आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से जितनी मेरी बहनें हैं, माताएं हैं, उनको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए। और एक बार प्रेम से बोलिए बजरंग बली की जय।